Friends welcome to my channel और मैं Vinod Gupta real estate consultant बोल रहा हूँ। मेरे दोस्तों, हम लोग दिल्ली एनसीआर में प्रॉपर्टीज़ का काम करते हैं, उसमें रोहिणी, गुड़गांव, नोएडा और टीडीआई कुंडली, सोनीपत। मेरे दोस्तों, मैं आज आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि हमारा जो ऑफिस है रोहिणी में है और we are real estate investment consultants. आज एक बात बहुत बार पूछी जाती है कि आपके रोहिणी के सेक्टर्स डेवलप तो है नहीं सर, बट रेट इतना हो गया है और आगे क्या होने वाला है। तो मैं इसके बारे में बताना चाहता हूँ कि अभी जो प्योरली ये है, ये इन्वेस्टमेंट्स के लिए है। आपके पास पैसे हैं, एडिशनल पैसे हैं, आप चाहते हैं दो चार पाँच साल के लिए आप दिल्ली में कहाँ पर पैसे लगाए और वो रियल एस्टेट में डीडीए फ्री होल्ड प्रॉपर्टीज़ है जिस पे आप लोन भी लेना चाहे ले सकते हैं। अदरवाइज़ कल को आप प्लॉट खरीद लेते हैं जो प्रॉपर्टीज़ फ्री होल्ड की फॉर्म में है, आप बैंक से भी मोर्टगेज पर उसके अगेंस्ट पैसे ले सकते हैं। खरीदने के लिए भी पैसे ले सकते हैं। आपके पास पैसे हैं और आपको कभी ज़रूरत पड़ती है तो बैंक आपको L A P loan against property या मोर्टगेज लोन या कोलेट्रल के रूप में आपको उसके अगेंस्ट भी लोन कर सकता है। आगे मैं बताना चाहता हूँ दोस्तों कि रोहिणी में हम लोग सेक्टर चौंतीस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस सभी सेक्टरों में काम करते हैं। आपको बाई सेल कुछ करना है, आप संपर्क कीजिए। अब अगली बात जो मैं बताना चाहता हूँ कि लीज होल्ड और फ्री होल्ड में क्या फ़र्क है। डीडीए कोई भी जो प्रॉपर्टीज़ अलॉटीज़ को अलॉट करती है वो तकरीबन लीज होल्ड की फॉर्म में करती है। लीज होल्ड का मतलब कि वो आपको ज़मीन 99 इयर्स के लिए लीज़ पर देती है, जिस पे मालिकाना अधिकार डीडीए का रहता है। अगर लीज होल्ड प्रॉपर्टीज़ है तो if you are original allottee तो आपको बैंक से लोन उसके अगेंस्ट मिल सकता है। लेकिन आप अगर सेकंड रीसेल में प्रॉपर्टी लेते हैं तो आपको लीज होल्ड पर लोन नहीं मिलेगा, लेकिन लीज होल्ड में रहना है, पानी है, बिजली है, वो सब आपको मिलेगा। अब lease hold to freehold जो प्रॉपर्टीज़ है, फ्री होल्ड करवाने के लिए आपको क्या करना होता है, डीडीए के अंदर अप्लाई करना पड़ता है, जो उनके चार्जेस है वो देने पड़ते हैं, और एक आपको मिनिमम 33% कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ अपने प्लॉट में शो करनी होती है। कंस्ट्रक्ट कंस्ट्रक्टेड प्रॉपर्टीज़ डीडीए के प्लॉट पर ही फ्री होल्ड होती हैं। अदरवाइज़ जो आप सोच के चलते हैं कि डीडीए प्लॉट हम लोग बोल देते हैं जो फ्री होल्ड है, वो फ्री होल्ड हो चुके हैं, लेकिन कई बार मकान टूट जाते हैं, इसलिए वो प्रॉपर्टीज़ बना हुआ आपको दिखाई नहीं देता। तो लीज होल्ड और फ्री होल्ड में फ़र्क ये है, लीज होल्ड सभी प्लॉट होते हैं, फ्री होल्ड आपको डीडीए से करवाना पड़ेगा। आपका प्लॉट अगर फ्री होल्ड हो जाता है, वन आप मार्केट में बेच सकते हैं। दूसरा, किसी के भी पास फ्री होल्ड प्रॉपर्टी है वो बैंक से लोन ले सकता है। इसमें सेकंड पार्टी, थर्ड पार्टी किसी के नाम में भी फ्री होल्ड प्रॉपर्टीज़ है, वो किसी भी बैंक से लोन ले सकता है। या फिर जैसे प्लॉट आपने ख़रीद लिया फ्री होल्ड प्लॉट रोहिणी के अंदर, आप उस पर कंस्ट्रक्शन के आपके पास पैसे नहीं हैं तो आपको बैंक कंस्ट्रक्शन के लिए पैसे अगेंस्ट दैट प्रॉपर्टी जिसको कोलेट्रल रख लेंगे आपको लोन दे देगा। और अब आपको leasehold to freehold अगर कोई प्रॉपर्टी है रोहिणी में, जो सेक्टर्स की मैं बात कर रहा हूँ अट्ठाईस, उनतीस, तीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस वगैरह में, तो आप हमारे से संपर्क कीजिए, हम आपकी प्रॉपर्टीज़ को leasehold to freehold करवाने में आपकी सहायता कर सकते हैं। हमारे सर्विस चार्जेस होंगे, बहुत ही नॉर्मल सर्विस चार्जेस होंगे। हमारे सर्विस चार्जेस तकरीबन दस पंद्रह हज़ार रुपये ही होगा फ्री होल्ड करवाने के लिए। जो डॉक्यूमेंटेशन है वो आपको बताएंगे, लेकिन जो खर्चा लगेगा वो आपका लगेगा। मेरे दोस्तों, अब आप चाहते हैं कि फ्री होल्ड कोई भी प्रॉपर्टी आप ख़रीदना चाहते हैं, बेचना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट की बात करना चाहते हैं, तो आप हमारे से संपर्क कर सकते हैं। SONAGUPTA PROPERTIES। Thank you.